Hello guys, good afternoon to everyone and welcome you all in my YouTube channel Biology Village. Today topic is food web. ठीक है, food chain पढ़ने के बाद हमारा जो सेकंड टॉपिक है इसमें food web के बारे में हम बात करेंगे। अगर सिंगल लैंग्वेज में हम बात करें तो complexation of the food chain is known as food web. फिर भी हम टेक्सोनॉमी और टेक्निकल टर्म में से देखते हैं कि in an ecosystem the natural connection, natural interconnection of a number of food chain make a food web like arrangement. ठीक है, उसे क्या कहते हैं हम? Food web. या दूसरे टर्म्स में हम कह सकते हैं कि food web consist of a number of food chain interlinked at various trophic levels. ठीक है, हमने आपको बताया था कि क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट ये होना चाहिए कि food web क्यों बनती है। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन कि food web बनती क्यों है। सबसे पहला क्वेश्चन ये कि food web का फॉर्मेशन, जैसे हमने बताया था food chain क्यों बनती है, ठीक है, इसी तरीके से food web क्यों बनती है, पहले ये क्वेश्चन आता, बाद में हम उसे स्टडी करेंगे कि food web क्या है। ठीक है, देखते हैं। हमने आपको उस लेक्चर में बताया था कि कुछ मेंबर्स टेरेस्ट्रियल ecosystem के और कुछ मेंबर्स एक्वाटिक ecosystem के, या फिर हम कह सकते हैं डेट्राइटस food chain और ग्रेजिंग food chain के कुछ मेंबर ऐसे होते हैं जो फूड हैबिट में थोड़ी डाइवर्सिटी रखते हैं। ठीक है, उसकी वजह से क्या होता है कि उनकी ये डाइवर्सिटी जो लिंकिंग टाइप की, लीनियर टाइप की जो <clears throat> सीरीज है उससे थोड़ा सा डेविएट होके ये इधर उधर जैसे कहना चाहिए वो फीडिंग की प्रवृत्ति, टेंडेंसी रखते हैं। ठीक, जिससे कि इनके जो रिसोर्सेज होते हैं वो बढ़ जाते हैं। जैसे कि अब ह्यूमन बीइंग का एग्जाम्पल ले ले कि ये जो है ओमनीवोरस होता है, ये वेजिटेरियन भी होता है और ये मीट पे भी फीड कर सकता है। तो it creates complexity of the food chain और complexity of the food chain creates the formation of the food web. तो सबसे मेन है कि food web का फॉर्मेशन होता ही क्यों है। ठीक है, पहले तो ये पढ़ेंगे, बाद में हम इसके कॉन्सिक्वेंसेस की बात करेंगे। तो देखिए हमने लिखा है डेट्राइटस food chain जो कि टेरेस्ट्रियल ecosystem का पार्ट होती है और ग्रेजिंग food chain जो कि एक्वाटिक ecosystem का पार्ट होती है। ठीक है, कुछ लेवल पे इन दोनों के मेंबर जो होते हैं आपस में इंटरकनेक्ट होते हैं। इंटरकनेक्ट का मतलब ये कैसे जुड़ते हैं, कौन किसके लिए प्रे का काम करता है, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि जो डेट्राइटस food chain है उसकी मेंबर, डेट्राइटस food chain मतलब टेरेस्ट्रियल ecosystem के कुछ members as a prey, prey का मतलब फूड का काम करते हैं ग्रेजिंग food chain के कुछ मेंबर के लिए। ठीक है, अब दो ही सिस्टम होते हैं, टेरेस्ट्रियल ecosystem और एक्वाटिक ecosystem. इन दोनों में जो कॉम्प्लेक्सेशन होता है कि डेट्राइटस food chain के कुछ member act as a food material for the grazing food chain. ठीक है, तो its complexity create the formation of food web. मतलब आपका कहना है कि डेट्राइटस food chain और आपका ग्रेजिंग food chain, ये दोनों food chain अगर मिल जाए तो दो food chain मिल गई तो एक नई food web का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो सबसे पहले कि why formation of food web happened. ठीक है, तो इसका आंसर क्या है कि complexity of the nutritional behaviour create the formation of food web. सबसे पहले पढ़ना जो लिखा है बुक में उसे पढ़ के स्टडी कर लेना इंपॉर्टेंट नहीं, इंपॉर्टेंट है कि आप इसका एग्जिस्टेंस की बात कैसे करेंगे, food web क्यों बनता है। अगर ecosystem में food chain से काम नहीं चल रहा था तो food web का फॉर्मेशन हुआ नहीं। ये सब नेचुरल टेंडेंसी है ऑर्गेनिज्म के अंदर। एक तरीका होता है कि linear movement of the food web, ठीक है, जिसमें एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म दूसरा ऑर्गेनिज्म की कॉन्स्टेंसी होती है, जबकि कॉन्स्टेंसी से थोड़ा सा डेविएशन, तो इसका मतलब कॉन्स्टेंसी से डेविएशन का मतलब होता है कि एक ऑर्गेनिज्म की जो न्यूट्रिशनल टेंडेंसी है वो थोड़ा डिफरेंट है, वो कई, अ, टाइप के फूड मटेरियल पे फीड करने की कैपेसिटी रखता है। उसकी ये टेंडेंसी जो होती है क्रिएट करती है complexity in the linear relationship. और लीनियर रिलेशनशिप क्या है? Food chain है। तो लीनियर रिलेशनशिप में, में जो कॉम्प्लेक्सिटी का मतलब formation of the food web. तो आपको ये मतलब पता चल गया यहाँ पे कि food web बनती क्यों है, कॉम्प्लेक्सिटी या nutrition behaviour of some organism, ठीक है, in the ecosystem create the formation of the food web. ठीक है, अब हम ये बात करेंगे कि इसका सिग्निफिकेंस क्या है food chain के बाद अब food web का सिग्निफिकेंस क्या है इस चीज़ के लिए, ये देखने। देखिए सबसे पहले है कि maintaining the stability of ecosystem in nature. कहने का मतलब है कि जब लीनियर अरेंजमेंट था तो वो food web थी, सॉरी food chain थी, food chain से ecosystem में स्टेबिलिटी नहीं थी, क्योंकि अगर एक अपर लेवल के ऑर्गेनिज्म को लोअर लेवल के ऑर्गेनिज्म पे जो फीड करना था वो बिल्कुल कांस्टेंट था कि वो उस पर ही फीड करेगा। ठीक है, अगर बाई चांस उसे वो फूड मटेरियल नहीं मिल रहा है तो ecosystem की जो स्टेबिलिटी है वो डिस्टर्ब हो सकती है। ठीक है, अब ये नेचुरल थिंग है कि उस, उसने क्या किया, अपने जो न्यूट्रिशनल बिहेवियर को चेंज कर लिया एक नॉर्मल वे में तो वो उसी पे फीड करता है, बट इन केस जब उसे अपने लोअर Trophic वाला फूड नहीं मिलता है तो वो उसके पैरेलल किसी जगह दूसरी तरीके के ऑर्गेनिज्म पे फीड करने की कैपेसिटी रखता है। ये उसकी जो कैपेसिटी, एक्स्ट्रा कैपेसिटी ही मतलब food web का फॉर्मेशन करती है। ठीक है, तो इससे क्या हो गया कि अगर किसी सिस्टम में, ecosystem में या किसी नेचुरल सिस्टम में food web है तो वो कहा जाएगा कि बहुत ज़्यादा स्टेबल सिस्टम है। तो पहला इसका जो सिग्निफिकेंस है कि maintaining the stability of ecosystem in nature. दूसरा है, अब इसी पॉइंट से हमने तीन पॉइंट क्रिएट किए, ये कोई नया पॉइंट नहीं है, अलग से हम अगर इनकी बात करें तो ये बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। देखिए, provides more alternative food to consumers as a result of they become polyphagous. और इसकी ये प्रवृत्ति क्या कहलाएगी, पॉलीफेगस, क्योंकि एक तो उसका सीक्वेंस था जिसको फीड करता था एज यूजुअल, बट अब उसे अगर बाई चांस वो नहीं मिलता है तो in stress, in special condition में किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म पे फीड कर सकता है। ठीक है, तो उसकी ये टेंडेंसी उसे क्या बनाती है, पॉलीफेगस। पॉलीफेगस का मतलब कि they can able to take two different kinds of food material that are present in the ecosystem. ठीक है, तीसरा पॉइंट भी ये कह रहा है। अच्छा, इससे एक चीज़ और होती है कि ये पूरे ecosystem को कंट्रोल करके रखता है। ठीक है, जैसे कि there are various food feedback check operate होते हैं। फीडबैक चेक का मतलब होता है कि किसी एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ इंडिविजुअल की ecosystem में पॉपुलेशन बढ़ने नहीं पाती, सबकी पॉपुलेशन इस लेवल तक रहती है कि ecosystem की जो स्टेबिलिटी होती है वो मेंटेन रहती है। तो food web के फॉर्मेशन से कई सारे फीडबैक चेक का फॉर्मेशन हो जाता है, जिससे कि ecosystem की जो स्टेबिलिटी है वो मेंटेन रहती है। ठीक है, अब देखिए food chain का जो फीडबैक चेक का कॉन्सेप्ट है वो देखिए क्या है कि <clears throat> it forms a feeding connection among the different organism in a biotic community. Biotic community के बीच जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके बीच डिफरेंट डिफरेंट कनेक्शन बन जाते हैं, ये food chain में बताया गया है। जैसे एग्जांपल है कि in grazing food chain the grass land in absence of rabbit. Rabbit क्या है, एक फर्स्ट ऑर्डर का कंज्यूमर है जो कि हर्बीवोर कहलाता है और ये फीड करता है वेजिटेशन पे। ठीक है, अगर हम इसे रिमूव कर देते हैं ग्रासलैंड ecosystem से, इसका मतलब है ग्रेजिंग food chain से। ठीक है, तो अब ग्रास को फीड करने के लिए कौन आएगा, माउस। ठीक है, और माउस जो होता है फीड करा जाता है स्नेक के थ्रू या हॉक के थ्रू, यही कंडीशन है। मोर, मोर पॉपुलरली इसे फीड करता है हॉक। ठीक है, अब decrease in population of rabbit, किसी सिस्टम में जब रैबिट की पॉपुलेशन को डिक्रीज हो जाती है तो उससे क्या होता है, ये उसके अल्टरनेटिव जो होते हैं, अल्टरनेटिव उसका क्या है, हर्बीवोर माउस, माउस की पॉपुलेशन जो होती है वो बढ़ जाती है। ठीक है, अब इसका रिजल्ट क्या होगा, जब रैबिट ecosystem में नहीं रहा तो रैबिट में फीड करने वाले जो कंज्यूमर थे, ठीक है, लाइक कार्निवोर्स जो रैबिट को फीड करेंगे, ठीक है, उनका जो नंबर्स है वो डिक्रीज हो जाएगा। ठीक है, इस तरीके से क्या होता है कि देखिए जब रैबिट को हमने हटा दिया तो रैबिट को जो प्रेफर करते हैं एज ए फूड मटेरियल, वो कार्निवोर्स, उनका नंबर अल्टीमेटली कम हो जाएगा। ठीक है, it is क्या है, फीडबैक पॉइंट है जहाँ पे दूसरे जो कंज्यूमर्स हैं, कार्निवोर्स उसमें आते हैं, हर्बीवोर्स आते हैं, उनके नंबर जो है ecosystem में कंट्रोल रहेगी इस तरीके से। ठीक है, तो ये जो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करी जाती है ecosystem को बाय the food web के थ्रू प्रोवाइड की जाती है। ठीक है, लिखा है the alternative serve for the maintenance of stability of ecosystem. इसका मतलब क्या है, जो रैबिट पे फीड करने वाले जो कार्निवोर्स थे, अब रैबिट तो वहाँ पे रहा नहीं, तो वो माउस पे फीड करेंगे, बट करेंगे मगर इतनी चॉइस के अकॉर्डिंग, जैसे होता ना कि इंटरेस्ट इतना नहीं रहेगा, बस वो सर्वाइवल के लिए फिटेस्ट, मतलब जैसे कहना चाहिए फीड करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, उनका ग्रोथ, उनका रिप्रोडक्शन, उस सब पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा और उनकी जो पॉपुलेशन है वो एक अंडर कंट्रोल में रहेगी। ऑल these जो पॉइंट्स हैं सब gives to stability for the ecosystem. तो इस तरीके से आपने देखा। इसके बाद दूसरा हम एक देख सकते हैं, a more moreover a balanced ecosystem is essential for the survival of living organisms. ठीक है, ecosystem का बैलेंस होना भी इंपॉर्टेंट है, जो उसमें ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं। ठीक है, कैसे करके देखिए, if primary consumer जो कि हर्बीवोर्स होता है उसे हम रिमूव कर दें ecosystem से, तो क्या होगा, जो प्रोड्यूसर्स हैं ठीक है, वो डिसअपियर हो जाएंगे। अब आप सोचेंगे कैसे डिसअपियर हो जाएंगे। देखिए, जब हम हर्बीवोर को रिड्यूस कर देंगे, उनका नंबर या बिल्कुल रिमूव कर दें या उनके नंबर को रिड्यूस कर दें, तो जो, जो वहाँ पे कंज्यूमर सॉरी प्राइमरी जो प्रोड्यूसर्स हैं, मतलब जो ग्रीन प्लांट्स हैं, ग्रीन वेजिटेशन हैं, वो डिसअपियर हो जाएगी। कैसे करके? बाई ओवर क्राउडिंग, मतलब वो इतने ज़्यादा हो जाएंगे, उनका नंबर कम ही नहीं होगा, तो उनमें आपस में कंपटीशन होगा, ओवर क्राउडिंग होगा, ठीक है। वो कंपटीशन के बाद क्या रिजल्ट होता है, मास लेवल पर डिस्ट्रक्शन होता है। तो इस तरीके से प्रोड्यूसर्स का नंबर कम हो जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से प्राइमरी कंज्यूमर्स जो है वो सेकेंडरी कंज्यूमर से लिंक है। जब हमने प्राइमरी कंज्यूमर हटा दिए तो उनका असर उनसे ऊपर भी पड़ेगा, मतलब सेकेंडरी कंज्यूमर भी पड़ेगा और प्रोड्यूसर्स पे भी पड़ेगा। मतलब एक लिंक हमने कनेक्ट कर दिया, जैसे प्रोड्यूसर्स, हर्बीवोर और कंज्यूमर, मतलब प्राइमरी कंज्यूमर। तो हर्बीवोर तो प्राइमरी कंज्यूमर हो गए, तो जो प्राइमरी कंज्यूमर फीड करने वाले कौन है, सेकेंडरी कंज्यूमर्स, ठीक है। अब हमने बीच से हर्बीवोर को हटा दिया, मतलब प्राइमरी कंज्यूमर को हटा देते हैं। तो प्राइमरी कंज्यूमर को हटाने के बाद क्या होता है कि जो प्रोड्यूसर्स हैं उनमें कंपटीशन और मोर, मतलब कंपटीशन, मोर कंपटीशन के बाद उनका नंबर डिसअपियर हो जाएगा, ठीक है। अब जो प्राइमरी कंज्यूमर फीड करने वाले सेकेंडरी कंज्यूमर्स हैं, उन्हें अब फूड की प्राप्ति उतनी आसान नहीं होगी, क्योंकि प्राइमरी कंज्यूमर्स को हमने सिस्टम से हटा दिया है, ठीक है। तो सेकेंडरी कंज्यूमर्स का भी वहाँ पे सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि उनके लिए अब फूड वहाँ पे नहीं रह जाता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद हम आते हैं food chain के फीचर्स क्या हैं। देखिए, food web जो होती है more real than food chain, क्योंकि ये really provide the stability to the ecosystem, ठीक है। इसलिए कह रहा है कि food web का कॉन्सेप्ट जो है as compare to food chain is more realistic. Second point में कहता है कि food web is not straight. ये सिंपल सी बात है कि food web एक जिगजैग, जिगजैग टाइप की होती है, जबकि जो food chain है वो एक लीनियर बिल्कुल स्ट्रेट होती है, ठीक है। थर्ड पॉइंट में कह रहा है कि food web is more complex than food chain. ये बात भी इंपॉर्टेंट है कि स्ट्रेट होती है, बिल्कुल लीनियर होती है, जबकि food web जो होती है जिन कॉम्प्लेक्स होती है। अब डिपेंड करता है कि food web की कॉम्प्लेक्सिटी किस बात पर डिपेंड करती है, तो आपको ये इंपॉर्टेंट रहना चाहिए food web की कॉम्प्लेक्सिटी किस बात पर डिपेंड करती है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आता है, आप उसे देखें। food web की कॉम्प्लेक्सिटी दो बातों पर डिपेंड करती है कि length of food chain, food chain जो food web को बना रही है वो food chain कितनी लंबी है, ठीक है। और दूसरा डिपेंड करता है कि जो food chain में प्रेजेंट जो कंज्यूमर्स हैं उनका जो न्यूट्रिशनल बिहेवियर है वो किस तरीके का है, ठीक है। इन दो बातों पे डिपेंड करती है food chain की कॉम्प्लेक्सिटी, कि food chain की length and the consumers present in the food chain, ठीक है। मतलब food web कौन बनाएगा, food chain बनाएगी। अब food chain की लेंथ एक फैक्टर हो गया, और दूसरा food chain में पाए जाने वाले कंज्यूमर का न्यूट्रिशनल बिहेवियर, इन दो बातों पर डिपेंड करेगी कि how it is complex, कि food chain से बनने वाली food web कितनी कॉम्प्लेक्स है। ये डिपेंड क्वालिटी दोनों कहाँ से आएंगी, food chain से आएंगी। food chain की दो क्वालिटी यहाँ पर कंसिडर करी जाएंगी, एक तो food chain की लेंथ और दूसरा food chain में प्रेजेंट कंज्यूमर्स का न्यूट्रिशनल बिहेवियर। ये दोनों क्वालिटी मिलकर बनाएंगी complexity of the food web.
ठीक है, आप देख सकते हैं एक डायग्राम के थ्रू मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे रहा हूँ। देखिए सिंपल सा क्या होता है यहाँ पे, ऑटोट्रॉप्स को हर्बीवोर फीड करते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी कंज्यूमर, ये आपकी एक food chain हो गई। आप देखिए, देखिए प्लांट्स को फीड करने के लिए दो हैं, एक ग्रास हॉपर और एक ग्राउंड स्क्वायरल, दोनों फीड कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ तक। इसके बाद देखिए ग्रास हॉपर को फीड कर दिया स्कॉर्पियन ने और इसे फीड कर दिया किट फॉक्स ने, एक चीज़ food chain चली गई। अब ग्राउंड स्क्वायरल जो है इसे फीड करने के लिए किट फॉक्स के पास अपॉर्चुनिटी है। अब इसके पास क्या हो गया, दो पॉइंट हो गए। देखिए ये स्कॉर्पियन पर फीड कर सकता है और स्क्वायरल पर फीड कर सकता है, तो इसके ये it have to opportunity, मतलब इसका मतलब क्या हुआ कि इसके पास फूड की अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। ठीक है, अब नॉर्मली क्या है, ग्राउंड स्क्वायरल को फीड कौन करेगा, ईगल फीड करता है, मगर इसने इसके एडिशनल एडवांटेज क्या हुआ इस food web बनने से कि जो किट फॉक्स है इसके पास अल्टरनेटिव सोर्स भी हो गया है अदर देन स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन के अलावा ये स्क्वायरल पे भी फीड कर सकता है। ठीक है, इसे अब हम बाय पिक्चर देख सकते हैं। देखिए ग्रास है, ग्रास को कौन कौन फीड कर सकता है, ग्रास हॉपर फीड कर सकता है, रैबिट फीड कर सकता है, grasshopper, caterpillar, rabbit, grasshopper. ठीक है, अब इसे चलें, इसे ब्लू चेन एक बर्ड होता है उनने फीड कर लिया, इसे ओल ने फीड कर लिया, ये चेन हो गई। इधर देखिए कैटरपिलर को स्नेक ने फीड कर दिया, स्नेक को ओल ने फीड कर लिया। ठीक है, अब रैबिट को फीड करता है हॉक। ठीक है, अब आपका कंडीशन क्या है कि इसे स्नेक भी फीड कर सकता है, तो स्नेक यहाँ पर देखिए इसके पास टू अपॉर्चुनिटी हो गई, जबकि food chain के अकॉर्डिंग इसके पास एक अपॉर्चुनिटी थी, अब जब food web के अकॉर्डिंग इसके पास टू अपॉर्चुनिटी, मतलब कहने का मतलब है food web बनने से जो एक ecosystem में प्रेजेंट जो कंज्यूमर्स हैं, जो मेंबर्स हैं, उनके पास फूड के रिसोर्सेज बढ़ गए। That's means it's provide the stability to the ecosystem. ठीक है, अब यहाँ पे एक नेक्स्ट पॉइंट आता है, वेरी इंपॉर्टेंट, और आपकी जो कॉन्सेप्ट है थोड़ी सी और क्लियर हो जाएगी food web and food chain के बारे में। अगर हम कुछ कंपैरेटिव डिफरेंसेस की बात कर लें तो आपको और अच्छा लगेगा। देखिए food chain एक स्ट्रेट या लीनियर होती है, ठीक है, उससे क्या होता है एनर्जी वहाँ पर ट्रेवल करती है बिल्कुल एक स्ट्रेट पाथवे में, जबकि यहाँ पे एक जिंग जैग पाथवे में मूव करती है एनर्जी food web में। अच्छा, food chain में इसके बाद क्या होता है, एक सिंगल टाइप के ऑर्गेनिज्म जो हायर trophic level पे जो कंज्यूमर प्रेजेंट है उनके पास अपॉर्चुनिटी है कि वो अपने से नीचे वाले लोअर trophic level पे एक सिंगल टाइप के ही ऑर्गेनिज्म को फीड कर सकते हैं, जबकि food web में हायर trophic level के मेंबर को अपने से लोअर trophic level के मेंबर कई सारे टाइप के फीड करने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। ठीक है, that makes stability to the ecosystem. Third point में कह रहा है कि जो food chain होती है इससे जो होती है कहीं ना कहीं ecosystem में इनस्टेबिलिटी आती है, स्टेबिलिटी नहीं अनस्टेबिलिटी आती है, मतलब अनस्टेबिलिटी की तरफ मूव करता है। जबकि food web के बनने से क्या होता है, ecosystem की जो स्टेबिलिटी होती है वो बढ़ जाती है। थर्ड पॉइंट में कह रहा है कि food chain से जो ऑर्गेनिज्म होते हैं किसी ecosystem में उनके बीच कॉम्पिटिटिवनेस और एडाप्टेबिलिटी दोनों में कोई चेंज नहीं आता है, ना तो वो एडाप्टेबल हो पाते हैं और ना ही उनके बीच किसी तरीके की कंपटीशन होती है, क्योंकि कंपटीशन से ही एडाप्टेबिलिटी बनती है। तो जब तक food chain रहेगी there are no competitiveness, there are no adaptability. और जब food web का फॉर्मेशन हो जाता है तो जो ऑर्गेनिज्म आते हैं उसके अंदर <coughs> अंडर, तो उनके बीच कॉम्पिटिटिवनेस भी बढ़ती है और उसका रिजल्ट क्या होता है कि वो अडाप्टेबल भी हो जाते हैं। ठीक है, तो food web की प्रेजेंस किसी ecosystem में adaptability as well as competitiveness both को इंक्रीज करती है। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखें, फिफ्थ, फूड ट्रांसफर होता है from one trophic level to the next trophic level, मतलब केवल एक ट्रॉफिक टू अनदर, कुछ single trophic to single trophic. ठीक है, जबकि food web कॉन्सेप्ट में क्या होता है कि food transfer from one trophic level से to more than one trophic level, मतलब नीचे ऊपर एक है और नीचे मल्टीपल्स हैं, तो नी-, नीचे जो एनर्जी जाएगी ऊपर की तरफ वो कई सोर्सेज से जा सकती है। मतलब जितना हम ऊपर जाएंगे हमारे नीचे वालों की तरफ फीडिंग के ऑप्शन जो है डिक्रीज हो जाएंगे, ऊपर वालों के लिए ऑप्शन बढ़ते चले जाएंगे। ठीक है, तो कहने का मतलब ये कि food web में food transfer from one trophic level to more than one trophic level. ठीक है, इसके बाद कह रहा है क्वेश्चन नंबर सेवन में नंबर ऑफ कंज्यूमर जो होती है लिमिटेड होती है। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखें, food chain में number of consumers is limited, जबकि in case of food web number जो होती है वो मोर होती है, बहुत ज़्यादा हो जाती है। ठीक, क्वेश्चन नंबर एट में क्या कह रहा है, आंसर में सिंगल फूड हैबिट कंज्यूमर्स मिलते हैं, क्योंकि उनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं होती, उन्हें एक सिंगल टाइप का फूड मटेरियल खाना है, तो इट्स देयर, uh, नो चांस कि वो कोई और चॉइस शो कर सकते हैं। ठीक है, तो उनके पास क्या होता है, single type of food habit के कंज्यूमर मिलते हैं। जबकि फूड हैबिट, uh, food web में क्या होगा, मिक्स्ड फूड हैबिट, मतलब ओमनीवोर्स भी हो सकते हैं, कार्निवोर्स भी हो सकते हैं और हर्बीवोर टाइप के भी हो सकते हैं। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन लास्ट डिफरेंस में क्या करा है, कंज्यूमर है लिमिटेड है chances to get food. यहाँ पे लिमिटेड है क्योंकि एक trophic level to another trophic level, कि नीचे भी एक Trophic level है, ऊपर भी एक Trophic level, जो एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है नीचे वाले से ऊपर वाले में, तो सिंगल टू सिंगल हो रहा है। जबकि यहाँ पे क्या है, कंज्यूमर्स है better chances to get food, क्योंकि यहाँ पे नीचे जो है ऊपर वाला जो लेवल है वो नीचे वाले कई लेवल से फूड ऑब्टेन कर सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या कहेंगे कि it has better chances to get food.